रियाज अंसारी चुने गए नवाब गंज तैसील पत्रकार संग के अध्यच काफी दिनों से चल लही नवाब गंज पत्रकार संग के चुनाओ की उठा पटक के बीच आखिरकार आज रियाज अंसारी को निर्विरोध रूप से अध्यच चुन लिया गया रियाज अंसारी अधेच चुने जाने के बाद उनके विरोधियों के मनसूबे पूरी तरह से नकाम हो गए बताते चलें रविवार को नगर के सिरीकर्ण इंटर कालेज में हुई नवाब गंज पत्रकार संग की बैठक में रियाज अंसारी को निर्विरोध रूप से अधेच चुना गया था उनके अधेच चुने जाने की सूचना से उनके राजनीतिक विरोधियों में हलचल मच गई थी जिसके बाद कुछ पत्रकारों ने इन नेताओं की राजनीतिका सिकार होने के चलते रियाज अंसारी के अधेच चुने जाने पर नगर के एक नेता की नीन उड़ गई थी वो नेतर रियाज अन्सारी को अधिच पत से हटाने के लिए छड़ियंद रच रहा था आज नगर के आकेजन बराद घर में हुई पत्रकार संग की बेठक में रियाज अन्सारी ने अधिच पत से अपनी दावेदारी वापस ले ली लेकिन पत्रकार इसके लिए राजी नहीं थे और सभी ने एक मत से उनको नवाब गंज पत्रकार तहसील संग का अध्यच चुन लिया इसके साथ ही अनुप गुपता कोसा ध्यच नजमुल अनसारी रियाजुद दीन को सच्यू सुमित कुमारुवन नजमी जैदी को भी सरो सम्मति से उपा ध्यच चुना गया इफ्तिखार अमन वा अब्दुलकयूम को संग का विधिक सलाहकार चुना गया नवाब गंज तहसील पत्रकार संग के अध्यच चुने गया रियाज अंसारी ने संगठन को मजबूत करने और हर पत्रकार के सुक दुख में साथ खड़े रहने का वादा किया साथ ही नवाब गंज तैसील के पत्रकारों में से अनूप, सुमित, अनू, कयूम अंसारी, अकलाक अंसारी, अमन, रियाजुद्दीन अंसारी, रियाजुर्फ गुड्डू, परवेज अंसारी, आदि भारी संख्या में पत्रकार मौजूद रहे बरेली उत्तरप्रदेश से, अकलाक अंसारी की रिपोर्ट देखते रही है, आपका अपना चैनल, आंचली ख़वरें, अपनों की ख़वर आप तक इसमें जो आज बैठा कुई है, इसमें गठन हुआ है, और जिम्मेदारी जी गई है, जिस पत्ति, च्या कहने से? जी, नमस्का, असलाम अलेकुम, जी मैं मुक्तार रह्मत, आज मुझे पता चला, जब कि पिछली मीटिंग में जिस तरीके से बरताव किया गया था, हमारे तैसी लद्देश जनाब राज अंसारी साथ को नाम चुना गया, इसके साथ एक ऐसा महल बना दिया, क्रेट कर दि हुए है, आज आके जन साधी हाल में, और आज 25-30 से उपर ज्यादा हम पत्रकार संगे हैं, और इस तैसील का जाना माना चेहरा, कि सब से ज्यादा युवा और तेज तर्दार पत्रकार, जो हमेजा हर जगे मौजूद, हर प्रगाम में मौजूद, चा सरकारी प्राब में ह जो कि ना के घर में बेटे हुए हैं, अपने पत्वे अपना नाम कागज में चाहते हैं, हम चाहते हैं, ऐसे विवा को ही अद्दक्ष होना ना चाहिए, हमारा समर्तन राज अनसारी साथ है और हो गया, और दिया है सब लोगोंने, और मैंने पूरी टीम को बदाई तक्राने के लिए जंता के लिए लड़ें और हम लड़ेंगे और हम जीतेंगे इंशाल्ला और अनुब भाई बरिष्पत्रकार हमारे जो हैं हमारे जो है वो को साद्द्यक्ष पर आम सहमेती से सबको नियुक्त किया गया है या कहना चाहिए एक आम सहमेती से ये कमेटी बनाई गई है इसमें किसी प्रकाल काम अध्वेद नहीं है और मैं जो साती अभी भी जो कुछ लोग जो राजनीती कर रहा है पत्रकारों के नाम पर और जो आज की इस बैठक में नहीं आ पाए मैं उन लोगों से भी अपील करना चाहूँगा कि पत्रकारों के लिए जरूरी है कि हम लोग संगटित होकर एक साथ रहके हम लोग अपने स संगटन को मझबूत करें और जो लोग नहीं आये उनका भी हमारे संगटन में स्वागत है वो आहें जुने हमारे साथ उनकी जोबही समस्याय आंगी हमारे जो आज के साती हमें एक-दूसरे और जो बैठेगोई थी रभी बार कुसमने देखा मुझे आम सहमती से अद्रज बनाया लेकिन कुछ लोगों ने बीच में रोड़ा आठका दिया राजनीती के उसमें ऐसा है कि नबाब गंज के कुछ बड़े राजनीती चेहरे जो बड़े राजनीती करते हैं वो भी सामिल बहाने उन्होंने लाग किये लेकिन उनके मनसूरे काम्याब नहीं हो सके मैं उन लोगों को भी जो राजनीती कर रहा हैं पत्रकारों के संगठन के बीच में मैं उनसे भी कहना चाहूंगा कि वह अपनी दलों की राजनीती करें हम पत्रकारों के दिलों को फाड़ने का काम हम सब एक हैं और जब भी बथ मध्त पड़ेगा और आप देखेए बो लोग राजनीति है जिनों ने पत्तरकारों का्स जादा उत्लान किया है हर जगा उनके साथ माई पीड एक ऐसा नहीं गिरा गिरा गे रोटोपर मारा है पत्तरकारों को ऐसे लोग राजनिती करना है हम लोगों को जुदा करने का काम करना है कुछ लोग उनके मुहरे बन गया है कुछ लोग उनके हाथों की कुछ पतली बने हुए हैं और वो इसको राजनिती संगठन बनाना चाहते हैं हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे सारे पत्रकार हमारे साथ ह हम सब साथ हैं और एक दूसरे की जंग हमेसा मिलके लड़ेंगे अपने पत्रकारता के जो हम काम है उससे हटके जो भी अगर हमारे साती उनके परिबार पर किसी परकार की समस्या है तो हम एक दूसरे के साथ खड़े हैं झालुओड़ झालुओ़ ऑkeeता एक आचित क्यों जासे काम है दोस्तुपबो जो जोड़ेंगे जो खड़े मारे सालो घगर और और प्रोटर हैं सुपक्तिर दीता बादनी है